अस्सलाम वालेकुम students, hope you all are fine. आज का टॉपिक है chemical nature of DNA and structure of DNA. तो सबसे पहले ये बात करेंगे कि DNA होता क्या है। DNA है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड एसिड, यानी DNA में क्या होता है, एक होती है राइबोज शुगर, ठीक है, ये आपको नज़र आ रही है, इसमें फाइव कार्बन है, ठीक है, one two three four five, five carbon हैं। ये जो फिफ्थ कार्बन है उसके ऊपर एक फॉस्फेट ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है, ये फॉस्फेट ग्रुप है। और जो फर्स्ट कार्बन है उसके ऊपर नाइट्रोजनस बेस जो है वो अटैच होती है, जो कि एडेनिन, गवानिन, थाइमिडीन और साइटोसिन जो है आप पढ़ चुके होंगे पहली क्लासेस में भी कि वो यहाँ पे अरेंज अटैच होती हैं, ताकि क्या हो कि जब DNA का स्ट्रक्चर बनेगा तो दूसरी तरफ से जो अपोजिट स्ट्रैंड होगा उसकी जो है बेस उनके दरमियान में इंटरेक्शन होगी और DNA का एक स्ट्रक्चर बनेगा। उसके बाद जो इसका सेकंड कार्बन होता है यहाँ पे सिर्फ एक एच होता है, जबकि थर्ड कार्बन के ऊपर ओ एच, बाकी सारे कार्बन्स के ऊपर जो है वो ओ एच यहाँ पे उनके अटैच होते हैं, ठीक है, यहाँ पे भी ओ एच होगा, यहाँ पे भी ओ एच होगा, लेकिन जो सेकंड कार्बन है ना सिर्फ इसके ऊपर सिर्फ हाइड्रोजन होगा, यहाँ पे ऑक्सीजन नहीं है। इसी की वजह से DNA का नाम है डी ऑक्सी, यानी इसमें एक ऑक्सीजन कम है, लैक्स ऑक्सीजन, यहाँ पे ऑक्सीजन की कमी है, डी ऑक्सी राइबो राइबोज शुगर की वजह से न्यूक्लिक एसिड। अब इसको न्यूक्लिक एसिड क्यों कहते हैं ये मैं आपको बताती हूँ। इसको न्यूक्लिक एसिड कहने की वजह ये है कि जब DNA डिस्कवर हुआ था, ठीक है, 1869 में, 1865 में मेंडल का जो वर्क था हेरिडिटरी के ऊपर सारा, कि जो है वो जीन्स जो है वो पेरेंट्स से ट्रांसफ़र होती हैं, जीन्स होती हैं जो ट्रेट्स को, करेक्टर को, किसी भी ऑर्गेनिज्म की नेचर को जो है वो डिटर्मिन करती हैं, और जीन्स क्या कहाँ पे होती हैं, होती हैं DNA के अंदर, ठीक है। अब मेंडल का वर्क डिस्कवर होने के पाँच साल, जो चार साल बाद क्या हुआ कि मिस्टर ने, मिस्टर एक साइंटिस्ट था, उसने क्या किया कि वो फ़िश के जो है वो स्पर्म के ऊपर काम कर रहा था, उसको उसके स्पर्म के अंदर जो है और फ़िश के स्पर्म के अंदर जो न्यूक्लियस है उसमें से एक जो है वो जो है वाइट कलर का सब्सटेंस निकला उसके ना एक्सपेरिमेंटल स्टडीज़ में। तो उसने इसको, क्योंकि ये न्यूक्लियस से निकला था ना, तो उसने इसका नाम रख दिया न्यूक्लियन, ठीक है। ये वाइट छोटा सा सब्सटेंस था और उसने इसका नाम रख दिया न्यूक्लियन क्योंकि वो न्यूक्लियस से निकला था, ठीक है, फिश स्पर्म में भी और ह्यूमन सेल के अंदर से भी। तो उसने कहा कि न्यूक्लियस से आया हुआ है तो इसको हमने न्यूक्लियन कह दिया। अब जब उसने इसकी नेचर स्टडी की, इसकी नेचर क्या है, स्ट्रक्चर क्या है, स्ट्रक्चर तो वो स्टडी नहीं कर पाया, लेकिन उसकी नेचर में पता चला कि ये एसिडिक है, ठीक है, कि हम कहते हैं DNA के जो है वो एसिडिक नेचर होती है, तो इसलिए इसका नाम रख दिया उसने न्यूक्लिक एसिड, ठीक है, जिसकी वजह से नाम न्यूक्लिक एसिड पड़ गया। अब पचास साल के बाद जो है वो बायोलॉजिस्ट जो है वो थोड़ी सी रिसर्च की उन्होंने, लेकिन उसके बाद भी उनको ज़्यादा स्ट्रक्चर फंक्शन नहीं पता चल सके। क्यों? क्योंकि उस टाइम पर इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप नहीं थी। DNA को हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से ही देख सकते हैं, उस टाइम वो डिस्कवर नहीं हुई थी, वो बनी थी, बल्कि जो है वो सिंपल माइक्रोस्कोप जो थी वो उस टाइम पर थी, कंपाउंड माइक्रोस्कोप भी उस टाइम पर जो है वो नहीं बनी थी, तो वहाँ पर देखना DNA को बहुत मुश्किल था, इसलिए उसका स्ट्रक्चर नहीं देखा गया। लेकिन हाँ, उसकी नेचर, उसकी केमिकल रिएक्शन की वजह से उसकी नेचर का पता चल गया कि वो एसिडिक होती है।
1920 में the basic structure of nucleic acid. अब न्यूक्लिक एसिड का भी बेसिक स्ट्रक्चर जो है वो डिस्कवर हुआ। सबसे पहले पी ए लेविन जो है वो एक साइंटिस्ट था, उसने 1920 में यानी 1869 के बाद 1920 में जो है वो कोई एक एफिशिएंट काम हुआ DNA के ऊपर। Who found that DNA contains three main components, ठीक है। अब DNA के अंदर तीन कंपोनेंट होते हैं। एक पहला आपको पता है राइबोस शुगर, ठीक है, फाइव कार्बन वाली शुगर, फॉस्फेट ग्रुप और नाइट्रोजनस बेस, ठीक है, जो कि होती है एडेनिन, ग्वानिन, थायमिन और साइटोसिन। अब बेसिस की भी दो टाइप होती है, एक होती है पायरिमिडीन और एक होती है प्यूरिन। आपने ये बात याद रखनी है, जहाँ पे डीन आएगा वहाँ पे जैसे थाइमिडीन, साइटेडीन, ये दो वर्ड इस तरह से बनते हैं जो कि क्या है, जिसमें डीन आता है तो वो होगी पायरिमिडीन, और जो प्यूरिन है एडिनिन, गवानिन, इनके नेम भी छोटे छोटे से एडिनिन, गवानिन। लेकिन हम अगर हम थाइमिडीन लगाते हैं किसी जगह पे तो वो गलत नहीं होगा, थाइमिन को हम थाइमिडीन भी कहते हैं। अच्छा, अब न्यूक्लियोटाइड्स में आपने देखा होगा पायरिमिडीन और प्यूरिन के जो नेम्स हैं, अगर हम थाइमिन के साथ डीन लगाते हैं थाइमिडीन, तो ये सेंस रखता है, ठीक है। थाइमिडीन भी वर्ड होता है इसका नेम, अगर हम थाइमिन से थाइमिडीन भी किसी जगह पे आप लिखते हो तो वो गलत नहीं होगा, क्योंकि ये क्या है, ये पायरिमिडीन, जो पायरिमिडीन है उनके एंड पे डीन लग सकता है, साइटे साइटोसिन से साइटेडीन भी हो सकता है, ठीक है। तो हम जो है अगर आप लोग आपको भूल जाए कि पायरिमिडीन कौन सी है, प्यूरिन कौन सी है, तो आप ये याद रखना कि थाइमिडीन और साइटिडीन भी होती है, लेकिन एडिनिन और गवानिन के अलावा कोई और इसका डिफरेंट नेम नहीं होता। इनके ये नेम भी हो सकते हैं थाइमिडीन और साइटिडीन, ठीक है। और इसके साथ जो है वो आरएनए के अंदर ये जो है वो थाइमिडीन की जगह क्या होती है, वो यूरासिल होती है, ठीक है। उसके बाद लेविन ने कंक्लूड किया कि DNA और आरएनए के मॉलिक्यूल्स जो होते हैं वो रिपीटिंग यूनिट्स यानी न्यूक्लियोटाइड। न्यूक्लियोटाइड क्या होता है, अगर एक जो है वो न्यूक्लियोटाइड में क्या होगा, तीन चीज़ें होंगी, एक वहाँ पे बेस भी होगी, वहाँ पे जो है वो फाइव कार्बन शुगर शुगर भी होगी, और क्या होगा कि वहाँ पे जो है वो फॉस्फेट ग्रुप भी मौजूद होगा, और वो क्या होंगे, रिपीट हो रहे हैं, ठीक है। जिस तरह आप DNA का स्ट्रक्चर होता है, जैसे ये DNA का स्ट्रक्चर नज़र आ रहा है, ये क्या है, ये न्यूक्लियोटाइड्स हैं, ठीक है। इसके अंदर क्या है, एक बेस भी है, ठीक है, यहाँ बेस भी है, फॉस्फेट शुगर भी है, और यहाँ पे आपको जो है वो ये बेस नज़र आ रही है, फॉस्फेट शुगर और राइबोस सॉरी पेंटोज ग्रुप जो है वो तीनों प्रेजेंट होंगे। जब तीन चीज़ें हों तो उनको कहते हैं टाइट, और अगर सिर्फ दो हो नाइट्रोजनस बेस और सिर्फ राइबोस शुगर हो तो उसको हम कहते हैं न्यूक्लियोसाइड, और अगर उसके ऊपर फॉस्फेट ग्रुप भी लग जाए उसको हम कहते हैं न्यूक्लियोटाइड। टाइड मतलब थ्री। अब ये न्यूक्लियोटाइड बार बार क्या कर रहे हैं, रिपीट कर रहे हैं एक दूसरे को। DNA के पूरे सीक्वेंस के अंदर क्या होता है, पूरे स्ट्रैंड के अंदर ये बार बार रिपीट होते हैं, कभी जी आएगा कभी ए, इस तरह से रिपीट होते रहेंगे और पूरा DNA का स्ट्रैंड जो है वो बन जाएगा। इस तरह से वो कंटिन्यूसली रिपीट होते रहते हैं। और उनके अंदर क्या होता है, ओ एच ग्रुप जो होता है वो थर्ड कार्बन के ऊपर जो है वो अटैच हो जाता है। ये थर्ड कार्बन है, जो इसका ओ एच ग्रुप है, ये क्या करेगा, जो दूसरे जो होगा न्यूक्लियोटाइड उसके फॉस्फेट के साथ अटैच होगा, जिससे क्या होगा, इनके दरमियान में लिंकेज बनेगा, जिसको हम कहते हैं एस्टर लिंकेज। जो यहाँ पे इसकी वजह से क्या होगा कि न्यूक्लियोटाइड आपस में ज्वाइन होते जाएंगे। फिर आगे जो होगा यहाँ पे जो है वो कार्बन होगा और यहाँ पे एक जो है वो दूसरा जो है वो न्यूक्लियोटाइड होगा।
अब इस का न्यूक्लियोटाइड के थर्ड जो होगा ऑक्सीजन यहाँ पे जो हाइड्रोक्सिल ग्रुप होगा वो अपना अगले फॉस्फेट के साथ बॉन्ड बनाएगा और इस तरह एक DNA का स्ट्रैंड कंटिन्यूसली बनता जाएगा। क्योंकि इस बॉन्डिंग में फॉस्फेट ग्रुप भी अटैच होता है इसलिए हम इसे कहते हैं फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड, ठीक है। फॉस्फो यानी फॉस्फेट ग्रुप की वजह से एस्टर बॉन्ड। अब एस्टर बॉन्ड क्या होता है, जब एक एसिड और एक जो है वो अल्कोहल बॉन्ड बनाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, ये जो है यहाँ पे ओ एच जो है वो अल्कोहल के लिए अल्कोहल को रिप्रेजेंट करता है और फॉस्फोरिक एसिड है, ठीक है, जो कि इनऑर्गेनिक एसिड है। इनके दरमियान में जो बॉन्डिंग होगी इसको हम कहते हैं एस्टर बॉन्ड, ठीक है। और ये यहाँ पे ऑक्सीजन और कार्बन जो है वो यहाँ पे मौजूद होगा, यानी ये वाला जो थर्ड कार्बन होगा। जब एस्टर बॉन्ड कौन सा बॉन्ड होता है, इसमें एक कार्बन जो है वो ऑक्सीजन के ज़रिए किसी और के साथ बाइंड करता है, ठीक है। तो यहाँ पे एस्टर बॉन्ड बन गया है फॉस्फेट के साथ अगले न्यूक्लियोटाइड के, और जिसकी वजह से क्या होगा, जो पूरा सीक्वेंस है कंटिन्यू होता रहेगा। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट बात आपने याद रखनी है कि जो एडविन चरगाफ, ये एक साइंटिस्ट एक और था, उसने ये बात जो है वो एक कॉन्सेप्ट निकाला था कि DNA के अंदर जितने एडिनिन होंगे उतने ही थायमिन थायमिडीन होंगे, ठीक है। यानी कि बात ये है कि एडिनिन ने बाइंड करना होता है थायमिन से, ठीक है, और गवानिन ने करना होता है साइटोसिन से। अगर हमें एक क्वेश्चन आ जाता है, एक एमसीक्यू आ जाता है कि आप बताएं एक DNA का स्ट्रैंड है, उसके अंदर जो है वो इतने ए, इतने जो है वो ए हैं, इतने सी हैं, ठीक है, यानी तीन एडिनिन है और दो जो है वो साइटोसिन है और हमारे पास तीन ही थायमिडीन है, तो बताएं गवानिन कितने होंगे, ठीक है। तो इसका मतलब है अगर साइटोसिन दो हैं तो गवानिन भी दो होंगे, क्योंकि साइटोसिन हमेशा गवानिन के साथ बाइंड करता है। जहाँ साइटोसिन मौजूद होगा वहाँ पे गवानिन ज़रूर होगा, और जहाँ एडेनिन होगा वहाँ थायमिन ज़रूर होगा या यूरासिल होगा अगर वो आरएनए का स्ट्रैंड है तो, ठीक है। तो यहाँ पे अगर जितने थायमिन होंगे उतने ही एडेनिन होंगे, जितने गवानिन होंगे उतने ही साइटोसिन होंगे। तो अगर यहाँ पे कहा जाता है कि एक DNA के स्ट्रैंड में पांच गवानिन है तो इसका मतलब है वहाँ पे पांच ही साइटोसिन है, और अगर एक कहा जाता है कि DNA के स्ट्रैंड में तीन एडेनिन है तो वहाँ पे थ्री तीन ही यानी थायमिन होंगे। उसके बाद DNA की जो है वो एक्सरे डायफ्रैक्शन की गई। एक्सरे डायफ्रैक्शन में क्या होता है कि एक जो है वो साइंटिस्ट है रोजालिंड फ्रैंकलिन, ठीक है, इसने क्या किया DNA के ऊपर जो है वो एक्सरे को बम्बार्ड कर, यानी कि उसके ऊपर एक्सरे को जो है वो डायफ्रैक्ट करवाया, उस पर बम्बार्ड करवाया, गिराया, जिसके रिजल्ट में क्या हुआ कि एक्सरे जब DNA के मॉलिक्यूल के साथ स्ट्राइक किया उन्होंने तो वो वहाँ से बेंड हो गई, यानी ये जाके स्ट्राइक किया DNA का मॉलिक्यूल था उससे वहीं से वो बेंड हो गई। अब जब उनकी बेंड होने के बाद जो उनका नया पाथ बनता है, इस पाथ से वो गई थी, इस पाथ से वो रिटर्न होकर वापस आई हैं, जो पाथ पड़ता है उसको हम जो उसमें जो एंगल बनते हैं उनको हम जो है वो कैलकुलेट करते हैं, और जो जो एलिमेंट होता है उसका स्ट्रक्चर जो है वो हम उससे जो ऑब्जर्व करके उन एंगल्स को तो हम उसको जो है वो जो एलिमेंट का स्ट्रक्चर होता है उसको डिस्क्राइब कर सकते हैं।
ठीक है, रोजलिन फ्रैंकलिन ने क्या किया, एक्सरे डायफ्रैक्शन करवाई, यानी जो DNA था इसके ऊपर एक्सरे करवाई और जब ये एक्सरे बैंड होकर वापस आई, इनका पाथ इनका जो है वो जो है वो चेंज देखी इनमें कि कितने एंगल से वो पाथ बना है, वो कितना बैंड हुई है, उसके अकॉर्डिंग उसने DNA का एक स्ट्रक्चर जो है रफ सा बना लिया, ठीक है, जो कि डबल स्ट्रैंडेड था और इस तरह का डबल हेलिकल था, ठीक है, और यहाँ इसकी जो डायमीटर था वो टू नैनोमीटर था और जो उनका हर जो है टर्न, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक का जो डिस्टेंस है, इस टर्न से लेके इस टर्न तक जो इसके ख़त्म होने तक का जो डिस्टेंस है वो होता है थ्री पॉइंट फोर नैनोमीटर, ठीक है। ये सब उसने इस एक्सरे डायफ्रैक्शन से जो है वो कंक्लूड किया था। अब इससे पहले कि वो अपना ये जो है वो एक्सपेरिमेंट के मैंने एक्सरे डायफ्रैक्शन करवाई DNA के ऊपर और मुझे इसका डायमीटर पता चला, उसके टर्न का जो है वो डायमीटर पता चला, इससे पहले कि वो पब्लिश करता, दो और रिसर्चर थे जो थे जेम्स Watson और फ्रांसिस crick, ये दो रिसर्चर थे जिन्होंने क्या किया, इसके काम को पब्लिश होने से पहले पहले उन्होंने अपना वर्क पब्लिश कर दिया जिसमें उन्होंने DNA का स्ट्रक्चर डिस्क्राइब किया था और वो बिल्कुल वही स्ट्रक्चर है जो आज हम पढ़ रहे हैं। ठीक है, ये वही स्ट्रक्चर है जो आज हम पढ़ रहे हैं। इन्होंने बिल्कुल करेक्ट स्ट्रक्चर दिया था। रोजलिंड फ्रैंकलिन के काम से पब्लिश होने से पहले इन्होंने अपना जो है वो वर्क पब्लिश करवा दिया था जिसमें उन्होंने DNA को डिस्क्राइब किया था। अब उनके अकॉर्डिंग DNA जो है वो सिंपल डबल हेलिक्स, यानी डबल हेलिक्स का मतलब है, हेलिक्स का मतलब होता है ऐसे जो है वो लेफ्ट साइड के ऊपर जो है वो टर्न लेना, ठीक है। तो यहाँ पर डबल हेलिक्स का मतलब ये ऐसे स्ट्रक्चर है, ठीक है, और इसमें जो है वो डबल का मतलब है दो स्ट्रैंड है और वो दोनों के दोनों हेलिकल हैं और उनमें बेस पेयर जो है वो अरेंज हुए हुए हैं इस तरह से स्टैक की फॉर्म में, बिल्कुल एक सीढ़ियों की तरह का जो है वो स्ट्रक्चर हमें लगता है। In their model base pair always consist of purine and pyrimidine, ठीक है, प्यूरिन और पायरिमिडीन होते हैं, वो एक दूसरे के ऑपोजिट होता है, एक तरफ प्यूरिन होती है और दूसरी तरफ पायरिमिडीन होती है और उनके दरमियान में बॉन्ड होता है। अगर एडेनिन और थायमिन होंगे तो दो बॉन्ड होंगे और अगर ग्वानिन और साइटोसिन होंगे तो तीन बॉन्ड होंगे। और इसका डायमीटर टू नैनोमीटर के इक्वल होता है, ठीक है। और इसके बाद यही बताया हुआ है कि because hydrogen bond exist between the bases in the base pair the double helix is stabilize as a duplex DNA molecule, यानी इन पूरे मॉलिक्यूल के दरमियान में जो बेसिस हैं इनके दरमियान में ये जो बॉन्डिंग है ना, मैं कह रही हूँ डबल होगी या ट्रिपल होगी, वो है हाइड्रोजन बॉन्डिंग, जिसकी वजह से क्या है कि पूरा जो DNA का स्ट्रक्चर है वो स्टेबल है। और इसके साथ साथ इसके साथ साथ एक और बॉन्डिंग, अच्छा, इस डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड के अलावा भी एक और चीज़ है जो इनको स्टेबल करती है DNA के स्ट्रक्चर को, वो है हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन, ठीक है। इस न्यूक्लियोटाइड का इस न्यूक्लियोटाइड से हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन है, ठीक है, यानी वो एक दूसरे को रिपेल करते हैं, जिसकी वजह से क्या है कि हर न्यूक्लियोटाइड अपनी जगह पे रहेगा। अगर वो अपनी जगह पे रहेगा, वो हिलेगा नहीं और वो बॉन्ड बनाए रखेगा, तो वो जो DNA का स्ट्रक्चर है वो स्टेबल रहेगा। अगर वो अपनी जगह से हिल जाता है, उसका बॉन्डिंग भी ख़राब हो जाएगी, तो क्या होगा, DNA का स्ट्रक्चर डीस्टेबलाइज हो जाएगा, वो स्टेबल नहीं रहेगा। तो इनके दरमियान में हाइड्रोफोबिक इंटरेक्शन भी होती हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, एक दूसरे को रिपेल करते हैं और अपनी अपनी जगह पे रहते हैं और अपनी बॉन्डिंग को बरकरार रखते हैं। उसके बाद एक पॉइंट ये भी है कि जो DNA का एक स्ट्रैंड होते हैं, दोनों स्ट्रैंड होते हैं वो एंटी पैरेलल हैं, ठीक है। एंटी पैरेलल का मतलब है दोनों की जो है वो डायरेक्शन एक नहीं है, ये एक जो है वो फाइव टू थ्री एंड होता है, यानी इसके एंड पे जो है वो थर्ड वाला जो है वो कार्बन आएगा और इसके एंड पे फिफ्थ वाला कार्बन आएगा, ठीक है। फाइव टू थ्री का मतलब होता है इसकी जो स्ट्रैंड है, इसकी स्टार्टिंग में जो कार्बन है वो फिफ्थ है, ठीक है, और इसकी स्टार्टिंग में जो कार्बन है वो थर्ड वाला कार्बन है, ठीक है। इस तरह से जो है फाइव टू थ्री एंड जो है वो एंटी पैरेलल जो होते हैं दोनों स्ट्रैंड्स होते हैं, और इनके ऊपर जो न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं वो एक दूसरे के ऑपोजिट होते हैं। थायमिन है तो यहाँ पे एडेनिन लगेगा और अगर साइटोसिन है तो यहाँ पे गवानिन लगेगा। और एक टर्न का यानी इससे इस एरिया से लेके यहाँ से लेके यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है उसको हम कहते हैं 3.4 नैनोमीटर है। और जो इनका न्यूक्लियोटाइड का आपस में जो डिस्टेंस है वो है 0.34 नैनोमीटर, यानी वो थ्री फोर, थ्री पॉइंट फोर और ये 0.34। और जो इस छोटा सा यहाँ पे यहाँ से यहाँ तक का जो ग्रूव बनता है, ठीक है, ये जो इतना सा हिस्सा है ये थोड़ा सा कर्व आता है, ग्रूव का मतलब थोड़ा सा कर्व आता है, इसको हम कहते हैं माइनर ग्रूव। और ये जो बहुत बड़ा आपको कर्व नज़र आ रहा है ये पूरा, इसको हम कहते हैं मेजर ग्रूव। तो ये DNA का स्ट्रक्चर है। अच्छा, अब मैं आपको एक और चीज़ बताऊंगी कि अगर आपको DNA का थ्री डी स्ट्रक्चर बनाना पड़ जाए, लाइक आप पेपर में आपको पूरा एक टॉपिक आ जाता है DNA के ऊपर, कोई क्वेश्चन आ जाता है और आप चाह रहे हो कि इसका थ्री डी स्ट्रक्चर बनाओ, जैसे आपकी बुक में बना हुआ है, जैसे ये आपकी बुक में ये वाला स्ट्रक्चर बना हुआ है, थ्री डी स्ट्रक्चर है DNA का ना, जिसमें आप देख सकते हो नाइट्रोजनस बेस भी है, आपको राइबोस भी नज़र आ रही, शुगर, पेंटोज शुगर, जो फॉस्फेट ग्रुप वो भी नज़र आ रहा है, इस तरह की बॉन्डिंग नज़र आ रही है। तो वो मैं आपको बनाने का एक सिंपल तरीका बताती हूँ। ये मैंने एक जो है वो साइड बनाई है DNA की, ठीक है। इसमें कौन सा है, इसमें फिफ्थ कार्बन जो है वो टॉप पे है, यानी फाइव एंड है ये इसका, और यहाँ पे इसका थर्ड कार्बन एंड पे है, तो इसको हम कहते हैं थ्री एंड, यानी ये फाइव से थ्री एंड है। अब हमने इसका कम्प्लीमेंट यानी इसका ऑपोजिट अगर हमने स्टैंड बनाना, उसके लिए आप क्या करो, आप अपनी जो है वो कॉपी पेज या जो भी रजिस्टर आप जहाँ पे भी बना रहे हो आप उसको उल्टा कर लो और इस तरह बिल्कुल इसके ऑपोजिट जो है यहाँ पे वो आप बना लो ग्रुप पेंटोज का। ये फर्स्ट कार्बन है तो डेफिनेटली यहाँ पे नाइट्रोजनस बेस आएगी और यहाँ पे जो है वो फिर यहाँ अब ये वाला जो एंड हो गया, ये वाला फाइव एंड है क्योंकि यहाँ पे थर्ड कार्बन इस जो है वो सिरे पे आ रहा है, इसलिए हम इसको कहेंगे ये कौन सा है, ये हो गया है इसका थ्री वाला एंड, ठीक है, थ्री प्राइम हो जाएगा। अच्छा, अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे होगा ओ ओ एच, क्योंकि यहाँ पे और बॉन्ड बनाने के लिए कुछ नहीं है। लेकिन ये जो फिफ्थ वाला कार्बन होगा इसके ऊपर जो होगा फॉस्फेट ग्रुप होगा, इस पे जो फॉस्फेट ग्रुप होगा, ठीक है, फिफ्थ कार्बन के ऊपर, यहाँ फिफ्थ कार्बन यहाँ पे होगा और इसके ऊपर फॉस्फेट ग्रुप होगा, वो क्या करेगा अगले जो है वो राइबोस के साथ, अब ये देखो आप यहाँ पे इसके ऑपोजिट आ गया, ठीक है। आप बिल्कुल इसी तरह चलाते जाओ। अब कैमरा क्योंकि मैंने हाथ में पकड़ा हुआ है तो मुझे नज़र नहीं आ रहा सही। तो ये हो गया फॉस्फेट ग्रुप, ठीक है इसका। अब आप उसके कॉम्प्लीमेंट्री जो है यहाँ पे सेकंड आ गया, यहाँ पे थर्ड आ जाएगा, ऑक्सीजन के साथ हो जाएगा, यहाँ पे एच होगा, और ये जो है वो न्यूक्लियोटाइड आपस में बाइंड होते जाएंगे। मैं आपको ये पूरा ड्रॉ करके देखा, ठीक है। ये एक जो है वो पेंटोस जो है वो राइबोस शुगर है, यहाँ पे जो है फॉस्फेट ग्रुप लगा हुआ है, ये ऑक्सीजन के साथ बाइंड है इसी तरह। और ये सारे जो है आपने यहाँ पे बाउंडिंग करवा देनी है। ये गवानिन के साइटोसिन के साथ थ्री बॉन्ड्स होंगे और एडिनिन होंगे तो थायमिन होंगे तो वहाँ पे टू बॉन्ड्स होंगे। इस तरह से जो है वो DNA का एक कंप्लीट स्ट्रक्चर बन जाएगा। ये इसकी बैकबोन है, ठीक है। और ये जो है वो न्यूक्लियोटाइड, जिस तरह हमें आपको दिखाया हुआ है आपकी बुक के अंदर कि ये जो है इसकी बैकबोन है, यानी ये वो स्टैंड है। और ये जिस तरह जिस तरह सीढ़ियाँ होती हैं उसके जो न्यूक्लियोटाइड्स जो नाइट्रोजनस बेसिस है उसके स्टेप्स की तरह होंगी। ये थोड़ा रफ ड्रॉ किया मैंने क्योंकि मैं कैमरा की वजह से देख नहीं पा रही सही तरह, तो आप इसको नीट करके ड्रॉ कर लीजिएगा। और ये देखें आपका थ्री एंड, और ये बिल्कुल एंड पे जो है आपकी कौन सी शुगर आ रही है, फिफ्थ शुगर आ रही है, इसलिए ये फाइव एंड हो गया। और ये जो न्यूक्लियोटाइड्स हैं यहाँ पे बिल्कुल बेस पे जैसे स्टेयर केस होती है, सीढ़ियाँ होती हैं, उसकी तरह नज़र आएंगे, इसलिए इसको कहा गया है कि ये स्टेयर केस का स्ट्रक्चर है, उसके सिमिलर होता है DNA का स्ट्रक्चर। ये आप देख सकते हैं आपकी बुक में वही स्ट्रक्चर ड्रॉ हुआ हुआ है डिटेल में कि आप जो है वो DNA को कैसे ड्रॉ करेंगे। यानी जो है यहाँ पे अब ये बिल्कुल उन्होंने इसी तरह किया हुआ है कि ऑपोजिट स्टैंड में, जिस तरह मैंने आपको बताया कि आप अपना पेज जो है वो उल्टा करके उसको आप वैसे सीधा ड्रॉ करेंगे तो बिल्कुल एक्यूरेट जिस तरह है वो यहाँ पे ड्रॉ किया हुआ है, वैसे आप भी DNA का स्ट्रक्चर ड्रॉ कर सकते हैं। ये जो है वो उसकी शुगर और फॉस्फेट की यानी कि राइबोस की और फॉस्फेट ग्रुप की बैकबोन जो है वो सपोर्ट कर रही है इन नाइट्रोजनस बेसिस को और उनकी बॉन्डिंग को।